अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझ लेते हैं उर्दू का अगला चैप्टर जिसका नाम है Ashiyana. ये पाँच नंबर चैप्टर है और ये भी क्या है, एक Afsana है यानी कि कहानी है। Ashiyana का मतलब पता है क्या होता है? घर। मतलब इस कहानी में घर के बारे में बताया गया है, हाउस, होम, ठीक है, उसके महत्व को कि अपना घर अपना ही होता है, दूसरों का घर दूसरों लोगों का ही होता है, ठीक है। वैसे हम लोग कहानी को समझेंगे, लेकिन सबसे पहले इसके लेखक के बारे में समझ लेते हैं हर बार की तरह। Ashiyana जो चैप्टर है इसके लेखक यानी कि मुसन्निफ़ है Negar ajim, जो कि क्या है, एक औरत है ये, ठीक है। इनका जो असल नाम है, रियल नेम है, वो है मलिका मेहर निगार, ठीक है। क्या नाम है? मलिका मेहर निगार। और उर्दू के अलावा ड्राइंग और पेंटिंग में भी एमए किया है इन्होंने। उर्दू के अलावा उर्दू में भी इन्होंने एमए किया है, उसके साथ साथ ड्राइंग और पेंटिंग में भी इन्होंने एमए किया है। फिर जामिया मिल्लिया इस्लामिया से पीएचडी भी हासिल की है, पीएचडी भी हासिल कर ली है। कौन से कॉलेज से? जामिया मिल्लिया इस्लामिया कॉलेज से। चलिए, इनका पहला जो अफसानवी मजमुआ है वो है अक्स, जो कब शाये हुआ, कब प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में। कौन सा सबसे पहला अफसानवी मजमुआ याद रखिएगा, अक्स है। और दूसरा है इनका गहन, जो उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में प्रकाशित हुआ। इनका जो safarnama है वो गर्द आवारगी है। अब यहाँ पर आप लोगों के दिमाग में सवाल खटक रहा होगा कि safarnama kya hai, तो देखिए मैं बताती हूँ। safarnama का मतलब होता है यात्रा, मतलब इन्होंने यात्रा की बुक भी लिखी है। safarnama मतलब यात्रा का किताब, तो इन इनका यात्रा का किताब क्या है? गर्द आवारगी, ये याद रखिएगा। इनके बारे में ज़्यादा कुछ डिटेल्स नहीं दिया है, फिर भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है, तो इतना ही आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए हम लोग चलते हैं Ashiyana कहानी की तरफ। देखिए इसमें बहुत सारे किरदार हैं, सभी किरदारों को यानी कि कैरेक्टर को लिख दी हूँ। इसमें बहुत सारे कैरेक्टर हैं जो इस कहानी में रोल प्ले कर रहे हैं। ये क्या है? किरदार है। सबसे पहले है बरकत अली, ज़रीना, रुकैया, सिराज, इरफाना, अदनान, फरहान, ठीक है। इसमें जो मेन कैरेक्टर है, जो मेन किरदार है, वो है ज़रीना, ये मेन किरदार है, ठीक है। तो इसको नहीं भूलना है, यही इस कहानी को बता रही हैं, ठीक है। अब सुनिए कहानी क्या है। इसमें जो ज़रीना है, इनके जो हस्बैंड यानी कि शौहर है वो है बरकत अली। ज़रीना के शौहर कौन है? बरकत अली, और ये इनकी वाइफ है, बीवी है। ज़रीना और बरकत अली के जो बेटे हैं वो है सिराज, और इनकी एक बेटी है रुकैया, ठीक है। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। ज़रीना और बरकत अली का एक छोटा सा Ashiyana रहता है, यानी कि घर रहता है, ठीक है। इस उन्होंने बरकत अली और ज़रीना रुकैया की शादी कर देते हैं और रुकैया अपने ससुराल चली जाती है, वहाँ पर वो अपनी खुशहाल ज़िंदगी बिताती है, ठीक है। उसका बस इतना ही रोल रहता है बस रुकैया का।
अब बात आती है सिराज यानी कि ज़रीना और बरकत अली के बेटे की। तो सिराज को ज़रीना और बरकत अली बहुत अच्छी तालीम और तरबियत देते हैं, और बहुत अच्छा एजुकेशन देते हैं और बहुत अच्छे स्कूल में पढ़ाते हैं। और यही कारण होता है कि सिराज का जो जॉब हो जाता है, कहाँ हो जाता है, बेंगलोर में, उसकी नौकरी लग जाती है बेंगलोर में, ठीक है। और फिर जब नौकरी लग जाती है तो बरकत अली और ज़रीना अपने बेटे सिराज का शादी कर देते हैं। किससे शादी करते हैं? वो एक लड़की रहती है जिसका नाम है इरफाना, ठीक है। तो सिराज और इरफाना की शादी हो जाती है और उनके सिराज और इरफाना के दो बच्चे भी हो जाते हैं, अदनान और फरहान। अद, अदनान नौ साल का रहता है और फरहान लगभग पाँच साल का रहता है, ठीक है। तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। सिराज, इरफाना, अदनान और फरहान, ये जो चारों हैं, सिराज लेकर चला जाता है अपने फैमिली को कहाँ, बेंगलोर में, वो वहीं पर जाकर शिफ्ट हो जाता है क्योंकि उसका नौकरी वहीं पर लगा रहता है, ठीक है। अब अपने जो Ashiyana में, अपने घर में सिर्फ दो ही लोग बच जाते हैं, बरकत अली और ज़रीना, यानी कि बीवी और शौहर, ठीक है। अब ये अकेले चुपचाप रहते हैं, आपस में बातें करते हैं, खाना पकाते हैं, खाते हैं। तो एक दिन क्या करता है सिराज, वो अपने घर बुला लेता है कि आ जाओ, बहुत जिद कर कर अपनी वालिद और वालिदा को, अपने माता पिता को घर बुलाता है। तो बरकत अली और ज़रीना सोचते हैं क्या दिक्कत है, आखिर हम लोग यहाँ पर अपने छोटे से Ashiyana में क्या कर रहे हैं, चुपचाप अकेले रह रहे हैं, चले जाते हैं अपने बेटे के घर, ठीक है। तो वो बरकत अली और ज़रीना अपने बेटे के घर चले जाते हैं। वहाँ पर जाते हैं तो शुरू शुरू में तो बहुत अच्छा लगता है उनके उन, उनके बेटे सिराज के घर। क्या होता है वहाँ पर सात फ्लोर पर, यानी कि सातवां मंजिल पर जाना रहता है, वो भी नहीं तो लिफ्ट से। बहुत इनको मज़ा भी आता है बरकत अली और ज़रीना को, ना किसी से लेना देना, पड़ोसी तो नाम का चीज़ ही नहीं रहता है वहाँ पर, अपना काम से काम रखो, किसी और से काम नहीं। और यहाँ पर ज़रीना और बरकत अली ये दो तीन साल रहते हैं सिराज के घर, ठीक है। और दो तीन साल रह रहते रहते ये उग जाते हैं वहाँ पर, मतलब वो बोर फीलिंग करते हैं, उनको एक कमी महसूस होती है, वो मतलब घुटन सा महसूस होता है अपने बेटे और बहू के घर में, ठीक है। क्यों? इसलिए जब भी ज़रीना क्या करती, काम करने जाती, कुछ भी बोलती तो इरफाना बोलती रहने दीजिए मम्मी, आप क्यों काम करेंगी, आपका तो गया वक्त, अब हम लोगों का काम है। मतलब सिराज और इरफाना इनके बेटे और बहू बहुत ही खातिर खातिरदारी करते हैं अपने माँ और बाप के, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा, इतना ज़्यादा खातिरदारी करते कि इन दोनों को कोई काम करने ही नहीं देते। यहाँ तक कि इन दोनों के घर में दो नौकर थे, नौकरों को भी ये ज़रीना बताती कि ऐसे नहीं प्रेस की आयरन किया जाता है, इस तरह करो। तो फिर इरफाना बोलती, सिराज बोलता कि रहने दीजिए माँ, आप क्यों बोल रही हैं, इसके लिए इरफाना तो है, आप टेंशन मत लीजिए। यहाँ तक कि उनको टेंशन भी नहीं ले, ले देते थे इतना, मतलब सिराज और इरफाना अपनी आ, मम्मी पापा को क्या करते थे, खातिरदारी करते थे। तो अब यहाँ पर ज़रीना और बरकत अली पूरी तरीके से, आखिर उनको कुछ काम करना ही नहीं है, कुछ बोलना है ही नहीं। यहाँ पर किसका राज चल रहा है? सिराज और इरफाना का, मतलब उन्हीं का हुक्म चल रहा है। क्यों? क्योंकि उन्हीं का घर है। यहाँ पर ज़रीना और बरकत अली अपना क्या कर रहे हैं, जिम्मेदारी नहीं निभा पा रहे हैं। वो सोच रहे हैं कि ये तो बेटे और बहू का घर है, ठीक है, ये हम लोगों का घर नहीं है। अगर हम लोगों का घर रहता तो हम लोग जो बोलते वो होता, ठीक है। तो यहाँ पर ज़रीना और बरकत अली दिन भर चुपचाप बैठे रहते, उन और कोई काम नहीं। और दो तीन साल तक इसी तरह कोई काम ना रहकर बैठे बैठे किसी इंसान का क्या हो जाएगा, वो बोर ही फील करेगा ना। अगर मैं ही किसी के घर चली जाऊँ, वहाँ पर कोई काम मुझे ना करने दिया जाए, यहाँ तक कि कोई टेंशन भी नहीं लेने दिया जाए, सिर्फ मुझे बोला जाए कि घर में आप सिर्फ आराम करो, तो मैं कितना दिन भर आराम करती रहूँगी, तो मेरा तबीयत ही ख़राब हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह हुआ था ज़रीना और बरकत अली के साथ। और एक दिन दो तीन साल के बाद एक दिन क्या हुए, बरकत अली खुद ही बोल पड़े ज़रीना से कि ज़रीना यहाँ पर थक गया हूँ मैं रहते रहते, आराम करते करते, और आराम करते करते मैं बीमार भी महसूस कर रहा हूँ। चलो हम अपने वही छोटे से Ashiyana में रहेंगे, वहीं पर हमारे पड़ोसी भी होंगे, तुम खाना बनाना मैं खाऊंगी और शाम को हम दोनों साथ में चाय पियेंगे, ठीक है। हम लोग वही Ashiyana हम अपना आबाद करेंगे, ठीक है। वहाँ पर हम लोगों का अपना घर होगा जिस पर हम अपनी क्या करेंगे, हुक्म चलाएंगे, हम अपने मन का कर सकेंगे, ठीक है। यहाँ पर तो ये तो बेटे और बहू का घर है, सिराज और इरफाना का घर है, जो वो उनका घर है, वो उनका हुक्म चल रहा है, यहाँ पर तो हमारी कोई जिम्मेदारी ही नहीं है, ठीक है। तो बरकत अली और ज़रीना कहाँ चले जाते हैं, फिर से अपना Ashiyana बसाने चले जाते हैं, अपने घर को बसाने अपने घर चले जाते हैं, वही छोटे से घर में। तो यहीं पर आती है कहानी ख़त्म। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है, ये बात समझ में आती है कि अपना घर जो होता है ना, वो अपना ही होता है। अपने ही घर में हम जो कुछ चाहे अपने मन की मनमौजी कर सकते हैं, ठीक है। हम अपने घर में अपनी ही हुक्म चला सकते हैं और दूसरों का घर रहे, अपने बेटे या फिर अपने बहू का या फिर अपनी बेटी का, उसमें हम अपना हुक्म नहीं चला सकते, वो उन्हीं का घर होता है। ये बात समझाने की कोशिश की गई है इस कहानी में, ठीक है। तो ये कहानी होता है ख़त्म। अब चलिए समझते हैं इसके क्वेश्चन आंसर को। देखिए दरख्शा का बुक है, चैप्टर नंबर फाइव है ना, चैप्टर नंबर फाइव निकाल देती हूँ। देखिए यहाँ पर Negar ajim जो है उनके बारे में डिटेल्स दिया है, मैं लिख दी हूँ। और Ashiyana चैप्टर तो कहानी आप लोगों को बता ही दी। क्वेश्चन मुख्तसर तरीन सवालात, हमेशा की तरह अति लघु उत्तरीय से स्टार्ट करेंगे। देखिए यहाँ से स्टार्ट हो रहा है अति लघु उत्तरीय प्रश्न, ठीक है।
पहला सवाल है, Negar ajim का असल नाम क्या है, यानी कि रियल नेम, तो वो तो मैं लिखी दी हूँ, मलिका मेहरनगर निगार। दूसरा सवाल, Negar ajim ने किस किस मौजू में एमए किया, तो मतलब किस किस टॉपिक पर एमए किया, किस किस सब्जेक्ट से, तो उन्होंने उर्दू के अलावा ड्राइंग और पेंटिंग में भी एमए किया। लीजिए, ये दूसरा क्वेश्चन का आंसर हो गया। तीसरा नंबर सवाल है, Negar ajim के अव्वलीन यानी कि पहली अफसानवी मजमुआ का नाम बताएं, जो सबसे पहला अफसानवी मजमुआ। अफसानवी मजमुआ मैं कितना बार बता चुकी हूँ आप लोगों को, मतलब Afsana का किताब, कहानी का किताब। तो पहला इनका कहानी का किताब है वो है अक्स, ठीक है। चार नंबर सवाल है, Negar ajim का मजमुआ गहन कब शाये हुआ, ये गहन ये कब प्रकाशित हुआ, तो उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में, ठीक है। पाँच नंबर सवाल, Negar ajim के safarnama का नाम क्या है, तो safarnama का नाम है गर्द आवारगी। लीजिए, यहीं पर आप लोगों का पांचों आंसर मिल गया, ठीक है। अब आता है मुख्तसिर सवालात यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न, ठीक है, देख पा रहे हैं आप लोग। इसमें पहला क्वेश्चन है कि सही और सही के फ़र्क को जुमले में इस्तेमाल करके वाज़ेह करें। देखिए, दो तरीके से सही लिखाता है, एक तो सीन से लिखाता है और एक स्वाद से, ठीक है, और ये दोनों में फ़र्क है और यही फ़र्क पूछ रहा है जुमले में यानी कि सेंटेंस में यूज़ कर कर आप लोगों को बताना है, ठीक है। ये सही का मतलब होता है गनीमत के और ये सही का मतलब होता है दुरुस्त, मतलब ठीक, जैसे कि सही तरीके से इस कहानी को लिखो। और ये सही का मतलब होता है तुम्हें ये अच्छा नहीं लगा तो वही सही, ठीक है, हलवा अच्छा नहीं लगा तो गुड़ ही सही, ठीक है, इस तरह कर कर, यानी कि गुड़ मतलब समझते हैं मीठा, मीठा उसको गांव में बोलते हैं लोग मीठा, ठीक है। तो ये दोनों में अंतर समझ में आ गया। इसी तरह आप लोग जुमला में लिखिएगा, सेंटेंस में दोनों का फ़र्क वाज़ेह कर दीजिएगा, अंतर बता दीजिएगा। इसमें लिखिएगा सही को, सही लिख कर ऐसे डैश दे दीजिएगा और इसको एक सेंटेंस बना दीजिएगा, सही का यूज़ कर दीजिएगा। कैसे, इस तरह लिखिएगा डैश देकर, हलवा अच्छा ना लगा तो गुड़ ही सही, ठीक है, इस तरह एक सेंटेंस बन जाएगा। सही में भी लिख दीजिएगा, ये वाला सही डैश देकर लिखिएगा, सही तरीके से इस काम को करो, ठीक है। तो ये हो गया, इसका सेंटेंस बन जाएगा, दोनों का सेंटेंस बन जाएगा, इसी से फ़र्क समझ में आ जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दो नंबर सवाल, Negar ajim की शख्सियत पर पांच जुमले लिखिए। Negar ajim के बारे में आप लोगों को क्या करना है, लिखना है। ये जो जो मैं बताई हूँ ये सारी चीज़ें आप लोग लिख दीजिएगा, ठीक है, कि वो उनका असल नाम क्या था, वो किस किस चीज़ में एम ए की, यही हो जाएगा। आगे देखिए तीन नंबर सवाल, सिन्फ़ Afsana पर पांच जुमले लिखिए। Afsana यानी कि कहानी के बारे में आप लोगों को पांच जुमले लिख देना है। कहानी, ये वाला कहानी नहीं, सिर्फ कहानी। Afsana किसे कहते हैं ये बता देना है आप लोगों को। तो लिखिएगा किस्सा और कहानी को ही Afsana कहते हैं, और Afsana को एक ही नशस्त में पढ़ी जा सकती है, यानी कि एक ही बैठक में पढ़ा क्या किया जा सकता है, पढ़ा जा सकता है, ठीक है।
और अभी Afsana के बारे में अपने तरफ से कुछ लंबा चौड़ा लिख दीजिएगा, ठीक है। आगे है तवील सवालात, देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, ठीक है। सबसे पहला सवाल है, सिराज की वालिदा अपने बेटे के घर पर उकताहट क्यों महसूस करने लगी? तो जो सिराज की वालिदा थी ज़रीना, ये सिराज के घर पर उकताहट इसलिए महसूस करने लगी थी क्योंकि ज़रीना को जब भी वो कोई काम करने जाती, उसकी जो बहू है इरफाना, उन्हें काम ही नहीं करने देती थी। बोलती थी कि मम्मी आपका ज़माना ख़त्म, आप जितनी भी काम करनी थी आप कर चुकी हैं, अब हम लोगों की बारी है, आप सिर्फ आराम कीजिए। और ज़रीना को दिन भर रात भर आराम ही करना पड़ता था, ठीक है, और इसी वजह से वो उकताहट महसूस करने लगी थी, ठीक है। इस तरह आप लोग लिख लीजिएगा। दो नंबर सवाल है, ज़ेर निसाब Afsana Ashiyana का मरकज़ी किरदार पर रोशनी डालिए। जो ज़ेर निसाब Afsana है Ashiyana, इस किताब में, इस सिलेबस में आप लोगों के जो यही ना Afsana है Ashiyana, इस पर आप लोगों का जो इस कहानी में जो मरकज़ी किरदार, मेन किरदार है, आप लोगों को उसके बारे में बताना है। इसमें मेन किरदार कौन है? ज़रीना। तो इनके किरदार पर आप लोगों को क्या कर देना है, कुछ पाँच जुमले दस जुमले में लिख देना है। पाँच दस जुमले में मत लिखिएगा, थोड़ा लंबा चौड़ा और भी बड़ा कर कर लिख दीजिएगा ज़रीना के बारे में, ठीक है। दूसरा सवाल है, सॉरी तीसरा सवाल है, Afsana के इर्तिक़ाए का जायज़ा लीजिए। यानी कि Afsana, Afsana मतलब क्या होता है, किस्सा और कहानी। तो Afsana का विकास कैसे हुआ, वो कैसे Afsana डेवलप कर गया। पहले तो उतना ज़्यादा Afsana नहीं लिखा जाता था, अब मतलब Afsana कैसे लफ्ज़ आया और फिर कैसे Afsana को लिखा जाने लगा, इसके बारे में बताना है। तो देखिए Afsana जो होता है ना, कहानी को कहते हैं। लोग कहानी सुनाना स्टार्ट किए, कहानी अपने से बनाना भी स्टार्ट किए, और इस तरह से Afsana का क्या होता, कहा Afsana का किस्सा स्टार्ट होता है और Afsana धीरे धीरे क्या हो गया, इर्तिक़ाए होते गया, यानी कि डेवलप करते गया। और यहाँ तक कि सबसे पहले आप लोग Afsana का क्या कीजिएगा, उसका तारीफ़ कीजिएगा कि Afsana किसे कहते हैं, तब ये सब लिखिएगा, ठीक है। और Afsana में लिख दीजिएगा कि बहुत Afsana निगार शुरू में बहुत कम Afsana लिखा करते थे, लेकिन बाद में जब Afsana बहुत ही ज़्यादा इर्तिक़ाए हो गया Afsana का, यानी कि डेवलप कर गया, तो Afsana बहुत सारे Afsana निगारों द्वारा लिखा जाने लगा। इस तरह आप लोगों को लिख लेना है। चौथा सवाल है, Negar ajim की अफसानवी खसूसियात बयान कीजिए। यानी कि Negar ajim जो है ना, Negar ajim Afsana लिखा करती थी, यानी कि कहानी लिखा करती थी, तो उनमें क्या खसूसियात था, क्या आप लोगों को अच्छा लगा, क्या उसमें फ़ीचर्स था, विशेषताएं थी, ये सारी आप लोगों को चीज़ें लिख देनी है। Negar ajim बहुत ही अच्छा Afsana निगार थी। वो जो भी Afsana लिखी लिखती थी और जिस कहानी को लिखा करती थी, उस कहानी में वो फीलिंग और वो ज़ाहिर क्या करती थी, ज़ाहिर कर देती थी, वो महसूस, वो फीलिंग उस कहानी में उन लफ्ज़ों के साथ ज़ाहिर कर देती थी, ठीक है। इस तरह आप लोगों को लंबा चौड़ा बनाकर लिख देना है।
इसी से जुड़ा एक क्वेश्चन है, देखिए यहाँ से, ठीक है। और ये किस चीज़ का क्वेश्चन है? उर्दू ग्रामर का। मंदरजा ज़ैल अल्फाजों के जमा बनाएं, ये उर्दू ग्रामर का क्वेश्चन है। और ग्रामर तो मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में उर्दू ग्रामर के नाम से प्लेलिस्ट सेव, आप लोग जाकर देखिएगा, उसी में वाहिद और जमा मैं पढ़ाई हूँ और वहाँ पर मैं आप लोगों को अच्छे तरीके से बताई हूँ, ठीक है। तो जमा फिर से मैं बता दे रही हूँ, जमा का मतलब होता है प्लूरल यानी कि बहुवचन, ठीक है। तो जो नीचे दिया गया है उसका जमा प्लूर-, प्लूरल बनाना है। सबसे पहला लफ्ज़ है ज़िद। ज़िद का बहुवचन क्या होगा? प्लूरल। ज़िद का होता है अजदाद, ठीक है। खिदमत का, खिदमत का प्लूरल, खिदमत का होता है खिदमात। मौका का मवाक़ी, ये आप लोग कमेंट में लिखिएगा ज़रूर। मसला का मसाइल, मंजिल का मनाजिल, ठीक है। ये आप लोगों का हो गया जमा प्लूरल। और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर 5 कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर 6 को भी अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे विथ क्वेश्चन आंसर के साथ, ठीक है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी आप तक सबसे पहले पहुँचेगी, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।